नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोगों को NCERT book class twelfth Hindi alokvrit के आधार पर गांधी जी का चरित्र चित्रण मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा, जो कि bord exam में पूछा जाता है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें। दोस्तों, प्रश्न नंबर नौ, alokvrit के आधार पर गांधी जी की चरित्रिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए या alokvrit खंडकाव्य के आधार पर mahatma gandhi के जीवन व राष्ट्रीय आदर्शों पर प्रकाश डालिए या alokvrit के किसी एक प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण कीजिए या alokvrit खंडकाव्य के नायक का चरित्रांकन कीजिए। उत्तर, alokvrit खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र की प्रमुख विशेषताएं निम्नवत हैं। हेडिंग नंबर एक, सामान्य मानवीय दुर्बलताएं। गांधी जी का आरंभिक जीवन एक साधारण मनुष्य की भांति मानवीय दुर्बलताओं वाला रहा है। उन्होंने एक बार अपने गुरु से छिपकर मांस भक्षण किया था, किंतु बाद में उन्होंने अपनी इस दुर्बलताओं पर अपनी आत्मिक शक्ति के बल पर पूर्ण विजय पा ली। हेडिंग नंबर दो, देश प्रेमी। alokvrit में गांधी जी के चरित्र की सर्वप्रथम विशेषता उनका देश प्रेम है। वे देश प्रेम के कारण अनेक बार कारागार जाते हैं, जहां उन्हें अंग्रेजों के अपमान अत्याचार सहने पड़ते हैं। उन्होंने अपना सर्वस्व देश के लिए न्यौछावर कर दिया। भारत के लिए उनका कहना था, तू चीर प्रशांत तू चीर अजय, सुरमुनि वंदित स्थिर अप्रमेय, हे सगुण ब्राह्मदेदादि गे, हे चीर अनादि हे चीर अशेष, मेरे भारत मेरे स्वदेश। हेडिंग नंबर तीन, सत्य और अहिंसा के प्रबल समर्थक। गांधी जी देश की स्वतंत्रता केवल सत्य और अहिंसा के द्वारा ही प्राप्त करना चाहते हैं। असत्य और हिंसा का मार्ग उन्हें अच्छा नहीं लगता। वे कहते हैं, पशु बल के सम्मुख आत्मा की शक्ति जगानी होगी, मुझे अहिंसा से हिंसा की आग बुझानी होगी। हेडिंग नंबर चार, दृढ़ आस्तिक। गांधी जी पुरुषार्थी हैं तो भी वे ईश्वर की सत्ता में अटूट विश्वास रखते हैं। वे प्रत्येक कार्य ईश्वर को साक्षी मानकर करते हैं। यही कारण है कि वे मात्र पवित्र साधनों का प्रयोग ही उचित समझते हैं। क्या होगा परिणाम सोच लूं, पर क्या सोचूं, वह तो मेरा क्षेत्र नहीं, सृष्टा का जो प्रभु करे वही हो।
हेडिंग नंबर पाँच, स्वतंत्रता प्रेमी। गांधी जी के जीवन का मूल उद्देश्य भारत को स्वतंत्र करवाना है। वह भारत माता की स्वतंत्रता के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। वे देशवासियों को स्वतंत्रता की बेड़ियाँ काटने के लिए प्रेरित करते हुए कहते हैं, जाग तुझे तेरी अतीत स्मृतियाँ धिक्कार रही हैं, जाग जाग तुझे भावी पीढ़ियाँ पुकार रही हैं। हेडिंग नंबर छः, मानवतावादी। गांधी जी मानव मानव में अंतर नहीं मानते, वह सबके लिए समानता के सिद्धांत में विश्वास करते हैं। उन्होंने जीवन भर ऊंच नीच, जाति पाति और रंग भेद का डटकर विरोध किया। इस भेदभाव से उन्हें बहुत दुख होता है। जिसने मारा मुझे कौन वह हाथ नहीं क्या मेरा, मानवता तो एक भिन्न बस उसका मेरा घेरा। हेडिंग नंबर सात, भावनात्मक राष्ट्रीय और हिंदू मुस्लिम एकता के समर्थक। गांधी जी विश्व बंधुत्व और वसुधैव कुटुंबकम की भावना से ओतप्रोत थे। वे सभी को सुखी व समृद्ध देखना चाहते थे। उन्होंने भारत की समग्र जनता को एकता के सूत्र में बांधने के लिए जीवन भर प्रयत्न प्रयास किया और हिंदू मुसलमानों को भाई भाई की तरह रहने की प्रेरणा दी। उनका कहना था, यदि मिलकर इस राष्ट्र यज्ञ में सब कर्तव्य निभाए अपना, एक वर्ष में ही पूरा हो मेरा राम राज का सपना। निष्कर्ष रूप से कहा जा सकता है कि एक श्रेष्ठ मानव में जितने सभी मानवोचित गुण हो सकते हैं, वे सभी mahatma gandhi में विद्यमान थे। अगर आप लोगों को video acchi lage तो video को like करें, share करें, comment करें और next video के लिए channel को subscribe जरूर करें। Thank you for watching.